हम तो ऐसे आ गे थे, आज ही पदा लगा कि आज से राम नौमी का प्रदन दिन है, तो ए तो राम की निला है कि आज का दिन हमारे को यहां पे बुलावा आया है, बस अब दर्शन करने के लिए उताव ले हैं, बस लग रहा हैं, बहुत यह बढ़िया लग रहा है, थोड़ा इतना जो भीडभाड है और सुद्धालू जो यहां पर आये हुए हैं इनको देखके तो मन और अच्छा हो जाता है कि भई अब बहुत बहुत ही उताबले हो रहा है पर्शन करने के लिए बहुत अच्छी बात है यही तो बात है जब बड़ा मंदिर का घाटन होता है पूरे पूरे अध्या में जो उन्नती हो रही है आम देख रहे हैं अभी बिलकुल जो आटो वालिय से लेके होटल से लेके धरमशाला लेलो जो भी जितने चोटे मोटे विकांदार हैं सबकी सब औरहों का बलाई हो रहा है तो बहुत ही बडिया है यही चीजे हैं हमारी जो बक्ट बक्त जनों का जो आना जाना रहता है उससे बहुत बहुत उन्नती होती है बहुत अच्छी बात है सुप्रामानियान जेज सिरिराम सेलेश कुमार महतो बहुत अच्छे से दर्षन हुआ देखकर बहुत अच्छा लगा टाइम तो लगा असर दोर से धाई घंटा लेकिन दर्षन बहुत अच्छा हुआ मन खुस हुआ भगवान सबको सुखसांती रखे मेरे घर परिवार को सबको अपने जो भी है सब यही मेरा यह है अपना देश संती रहे मंदिर बहुत अच्छा है मंदिर में तो अब बता नहीं सकते हैं क्या क्या रखा है लेकिन बहुत अच्छा है एक एक हर्बाद्ट करे City म क्रिष्णन हम देली से आये इं तो पहली बार ये ओधिया की पुनियनगरी में आये हैं. रम नाओमी का बहुत शभ दिन, छ पहला रम नाओमी पहली बार रम आया में दर्शन करने आये तो बगवान श्री राम का बहुत बहुत तन्यवाद आने का में मौका मिला और यही प्रे करेंगे कि जैसे हम कहते हैं लोका समस्ता सुखिनो बावन्तु हमारा देश पूरा यह पृत्वी में शांती बने रहे, सद्वावना बने रहे ऊण रहे हैं यहां जो भी भक्तित जन आये होए हैं सब को बगवान स्री राम का फर्माचा अ हुआ है बहुत बहुत अच्छे लग रहे हैं और यहां ब्रहत पृत लग रहे हैं तो हमें बहुत अच्छा लग रहा है इसी बात नहीं है लेकिन है यह ज़रूर है कि आने वाला दिन में सारे काम अच्छी तरह से हो जाएगा मुझे भिश्वास से धन्यवाद मुझे भिश्वास